Hello everyone, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं soil formation का स्टेप थ्री, जिसमें देखेंगे सॉइल का निर्माण कैसे होता है बाय wind. ठीक है, प्रीवियस वीडियो में जब हमने बात करी थी तो वाटर के हमने दो मेथड्स पढ़े थे, एक, एक तो क्रैक्स बनकर और उसमें वाटर की फ्रीजिंग हो रही थी, और दूसरे में फ्लोइंग वाटर में, मतलब पानी के साथ जब बह जा रहा था, बड़ी बड़ी चट्टानों को अपने साथ बहा के ले जा रहा था, तो तब सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा था। तो उसी तरीके से सिमिलरली wind में भी वही चीज़ होती है। इसमें एयर का मूवमेंट होता है, जो बहुत स्ट्रॉन्ग wind होती है वो भी स्ट्रॉन्ग रॉक को अपने साथ बहा कर ले जाती है। जब बार बार रॉक कोलाइड होगा, इनका एब्रेशन होगा सरफेस के साथ या बाकी रॉक के साथ, तो वो धीरे धीरे टूटने लगेगी। ऑब्वियस सी बात है, जब आपस में टकराएगी तो टूटेगी, जब ज़मीन पे टकराएगी, सरफेस से टकराएगी तब भी वो टूटेगी। तो उनमें क्या होगा, क्रैक्स आने लगेंगे, काफ़ी प्रेशर बढ़ेगा। जब काफ़ी प्रेशर पड़ेगा तो बार बार क्रैक्स आएंगे, सर्वाइसेस आएंगी, तो अल्टीमेटली क्या होगा, वो स्मॉलर रॉक्स जो होगी वो टूट जाएगी। ठीक है, जैसे वाटर रॉक को अपने साथ बहा कर ले जा रही थी, वैसे ही इस स्टेप थ्री में हम देख रहे हैं कि हवा भी अपने साथ जब स्ट्रॉन्ग wind होती है तब वो अपने साथ बड़े-बड़े पत्थर को बहा कर ले जाती है। जब पत्थर फ्लो करेंगे हवा के साथ तो वो सरफेस के साथ और बाकी रॉक के साथ कोलाइड करेंगे। इस एब्रेशन के कारण वो फर्दर स्मॉल पार्टिकल में, स्मॉलर रॉक में डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे। ये बात क्लियर हो गई। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है strong wind also erode rock down. जो बहुत स्ट्रॉन्ग wind होती है वो इरोड करती है, यानी रॉक्स को तोड़ती है। ठीक है, wind also carry sand from one place to another like a water does. यही मैंने अभी बताया कि जैसे वाटर अपने साथ बड़े-बड़े चट्टानों को बहा कर लेकर जाता है और उनमें कोलाइड्स होता है, एब्रेशन होता है और वो soil formation कर लेती है, तो वैसे ही हवा भी अपने साथ जो है बड़े-बड़े चट्टानों को लेकर जाती है और उनमें भी जब सरफेस से टकराते हैं, आपस में टकराते हैं, उनमें एब्रेशन होता है, कोलाइड्स करते हैं, तो वो भी सॉइल का फॉर्मेशन कर लेते हैं। अब इस डायग्राम में आप देखो, ये बड़ी एक चट्टान है, ठीक है, ये बड़ी चट्टान है, इस तरीके से देखो छोटी में ये छोटी बनी है, ये छोटी, तो ये बड़ी बड़ी जब आगे बढ़ेगी आपस में हो सकता है टकरा जाए, एब्रेशन हो जाए, तो एक साथ टूट के दो बन जाए। तो इस तरीके से इसमें wind से भी सॉइल का फॉर्मेशन हो गया। I hope so आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे soil formation का नेक्स्ट स्टेप, जो कि लास्ट स्टेप होगा, स्टेप फोर, एंड उसमें क्या होगा, बाय लिविंग ऑर्गेनिज्म। ठीक है, I hope so आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे like, share, subscribe and comment करना मत भूलना। And one more thing, please hit bell icon so that जब भी मैं कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालती हूँ तो आप तक टाइमली नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you so much and keep support me.